हेलो दोस्तों, मैं हूं महेंद्र सिंह और स्वागत है आपका TrucksBuses डॉट कॉम पे। We are here to explore Tata Motors CommercialVehicle का एक दमदार इवेंट जो कि हो रहा है Jio World Convention Centre BKC Mumbai में। आप देख ही सकते हैं यहाँ पे कितना ज़बरदस्त माहौल बना हुआ है। You can feel the excitement, 200% energy and enthusiasm that the participants are carrying. बहुत बड़े लेवल पे कंपनी इवेंट कर रही है। लार्ज स्केल क्या होता है वो Tata Motors से हमें सीखना चाहिए। कंपनी के जो ऑल इंडिया डीलर्स हैं वो सारे डीलर प्रिंसिपल्स आए हुए हैं। लगभग सारे बड़े मीडिया हाउसेज हैं इस इवेंट को कवर कर रहे हैं जो कि, और इनके बीच में हैं हम जो आपके लिए लेके आ रहे हैं on ground coverage. So guys, here is the star lineup of the day. 14 new products, new cabin options, new aggregates, new series, new features, सारे BS6 compliant trucks, trucks, tippers, tractors, सब कुछ तो है इनमें। Bound to add a lot more punch to your business. एक एक करके हम चलेंगे, क्या-क्या प्रोडक्ट्स कंपनी ने निकाले हैं CommercialVehicle मार्केट में, जो ये एक एक करके, अ, प्रोडक्ट गैप्स फिल किए हैं, इसका नतीजा आने वाले कुछ दिनों में देखने को मिलेगा। ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री के हर कस्टमर के लिए, हर एप्लीकेशन के लिए अब कंपनी के पास एक प्रोडक्ट रेंज है। तो guys, starting with the smallest one, ये जो येलो कलर में दिख रहे हैं ये तीन छोटे ILCV tippers company ने बनाए हैं। फुली बिल्ट tippers हैं ये, 3 क्यूबिक मीटर से लेके 8 क्यूबिक मीटर तक के अलग-अलग ऑप्शंस हैं इसमें। सारे 6 व्हील tippers हैं। आप लोकल, लोकल सिटी में जो लोडिंग अनलोडिंग वाला काम करते हैं, डंपिंग वाला काम करते हैं, वो सारा काम इसके साथ कर सकते हैं। ये FE series, fuel efficient series company ने आज लॉन्च की है, जिसका मेन पर्पस है तेल की बचत, अच्छी माइलेज। एग्रीगेट्स में, टायर्स में, चैसी लेवल पे काफ़ी सारे चेंजेस छोटे-छोटे किए गए हैं, जिसके कारण Trucks की माइलेज इंप्रूव हो जाती है। 15-12 LPT बहुत पॉपुलर ट्रक है ये, 16 टन का इसका ग्रॉस वेट होता है और दस साढ़े दस टन का रेटेड पेलोड ये देता है। 4 सिलेंडर इंजन के माध्यम से 10 टन में it offers a class leading mileage. Very good vehicle, very good feedback from everyone in the market. Ultra CX यहाँ पे दिखेगा। T16 Ultra दोस्तों पहले से ही आता था, तो CX का क्या है? CX में कंपनी ने अब अल्ट्रा वाला इंजन नहीं, नॉर्मल 15-12 वाला इंजन 3.3 लीटर इंजन लगा दिया है, जिससे कि आपको माइलेज बहुत अच्छी मिलती है। आज इस पूरे इवेंट का एक थीम भी है, DeliveringProgress, delivering profitability. तो आप इन सारे प्रोडक्ट्स पे देखेंगे कहीं ना कहीं आपके बिजनेस को ऊपर ले जाने के आधारशिला पे बने हुए हैं। अब आती है ब्लू सीरीज, इसमें Prima भी आपको मिलेगा, इसमें सिग्ना भी आपको मिलेगा। Prima में भी काफ़ी सारे चेंजेस किए हैं, so these are upgraded Prima cabins. और सिग्ना में भी कुछ फीचर, फीचर्स ऐड किए गए हैं and these are again upgraded Signa cabins. तो ये है पचपन तीस, दस चक्का घोड़ा जिसके पीछे आप बारह चक्का ट्रेलर लगा सकते हैं। टोटल ये जो कॉम्बिनेशन है ये पचपन टन जी सी डब्ल्यू वाला बन जाता है। तीन सौ हॉर्स पावर के मैसिव पावर देता है। Six by four axle configuration में है ये। इसका मतलब ये है कि जो पीछे दोनों एक्सल लगे हैं उन दोनों में चाल है। Prima थर्टी फाइव थर्टी ये tippers है। Eight by four axle configuration में ये बारह चक्का tippers है। यहाँ मिलेगा आपको Signa फाइव फाइव थ्री जीरो। पहले दस चक्का घोड़ा आता था फिफ्टी फाइव टनर में, और अब four by two axle configuration में भी आपको फिफ्टी फाइव टनर, अ, tractor trailer मिल जाता है। तो ये भी अगेन आपको थ्री हंड्रेड हॉर्स पावर की ताकत देता है। सिक्स पॉइंट सेवन लीटर इंजन इसमें लगा है। बहुत ही खूबसूरत मेटालिक ब्लू कलर यहाँ पे कंपनी ने तीन चार गाड़ियों को दिया है, लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल। अभी तक जो आपने Trucks देखे थे चौबीस फीट से बड़ा आपने सीएनजी ट्रक नहीं देखा होगा। मैं कंपनी फिटेड सीएनजी Trucks की बात कर रहा हूँ, कंपनी फिटेड सीएनजी किट्स की। ये सिंगल एक्सेल ट्रक आपको बत्तीस फीट में भी मिल जाएगा। और यही नहीं, अभी तक आप सिर्फ दस टन पेलोड वाला सीएनजी Trucks कंपनी से खरीद सकते थे। ये साढ़े बारह टन का क्लास लीडिंग पेलोड देता है। मॉडल का नाम है उन्नीस अठारह सीएनजी। भारत का पहला दस चक्का सीएनजी ट्रक है ये Signa अट्ठाईस अठारह। अल्ट्रा भी अभी तक आपने सिर्फ डीजल फ्यूल ऑप्शन में देखी होगी, यहाँ पे अल्ट्रा आपको सीएनजी फ्यूल ऑप्शन में मिल जाती है। पंद्रह बारह पहले भी सीएनजी में आने लग गई थी, लेकिन यहाँ पे वाइट कलर में बड़ी खूबसूरत लग रही है और ये दस सवा दस टन का अच्छा पेलोड देती है। एंड करंटली सीएनजी मार्केट में यही गाड़ी है जो सबसे ज़्यादा पेलोड देती है। और जब फोर व्हील सीएनजी Trucks की बात करते हैं तो जनरली आपने चौदह फीट से लंबे, अ, Trucks नहीं देखे होंगे, चौदह फीट लोड बॉडी से लंबे, लेकिन सात सौ नौ जी एक्स डी के अंदर आपको सोलह फीट का क्लास लीडिंग बॉडी लेंथ मिल जाता है, वो भी एक चार चक्का सीएनजी Trucks पे। तो ओवरऑल चौदह products, very beautiful product lineage, मोटा-मोटा सारे प्रोडक्ट गैप्स फिल हो चुके हैं। These are likely to cater to all kind of customers जो कि अभी तक कंपनी केटर नहीं कर पाती थी। यूँ ही नहीं इन्हें DeshKeTrucks कहते हैं। और ये सारे प्रोडक्ट्स आपको मिल जाते हैं पावर ऑफ सिक्स के बेनिफिट्स के साथ। छह ऐसे strong points that give you power of performance, power of choice, power of connectivity, comfort, peace of mind and lower total cost of ownership. Power of six को और ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे एक और अन्य वीडियो में। और अब टाइम आ गया है इस वीडियो को ख़त्म करने का।